हेलो फ्रेंड्स, मैं manoj kumar स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल biology guru ji में। जैसा कि फ्रेंड्स आपको पता है, हम लोग Economic botany को कंप्लीट कर रहे हैं। तो Economic botany में आज का जो टॉपिक है वो हमारा पिछले वीडियो से रिलेटेड टॉपिक है। एक्चुअली हमने इसके 16 क्वेश्चन जो हैं वो फर्स्ट वीडियो में कंप्लीट कराए थे, इसके पार्ट 1 में कंप्लीट कराए थे। और आज जो हम क्वेश्चन करने वाले हैं वो हमारे 30 तक क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं, जो कि हमारे GRB ऑब्जेक्टिव बॉटनी की बुक से हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं, पेज नंबर 859। ओके, तो चलो हम इसको कंप्लीट करते हैं। जिस फ्रेंड्स को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए वो हमारा telegram channel, जिसका लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से हमारा telegram channel जो है वो ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस एक और हम आपके लिए अच्छी सी बात लेकर के आए हैं। अगर हम यहाँ पे जैसे कि ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसका हम डिस्क्रिप्शन लेते हैं, तो जो कि प्लांट हम लोगों ने थोड़ा सा रेयरली देखे होते हैं, जिनको ज़्यादा नहीं देखा होता है, तो उसके जो फिगर होते हैं, जो उनका फ़ोटो होता है, इमेज होती है, उसको भी हम अपने टेलीग्राम वाले वीडियो में उसको अब सेंड करने लगे हैं। तो अगर आप उन चीज़ों को अच्छे से देखना और समझना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम से ज़रूर जुड़िएगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस वीडियो के क्वेश्चन नंबर 17 को। जिस फ्रेंड्स ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे रियल नॉलेज ऑफ biology के लिए हम लोग तत्पर रहते हैं। तो चलो फर्स्ट क्वेश्चन, एल्गारोबा इज। एल्गारोबा क्या होता है? तो देखिएगा यहाँ पे ऑप्शन ए दिया गया है। ऑप्शन ए की अगर हम बात करते हैं तो सेरेटोनिया दिया गया है, ऑप्शन बी जो है प्रोसोपिस दिया गया है, ऑप्शन सी एरिकिस दिया गया है, and none of these. Option D क्या है, नन ऑफ दीज है। तो एक्चुअल में जो है वो हमको यहाँ पे सही क्वेश्चन इसका आंसर बताना है। तो पहले तो हमें यही पता होना चाहिए कि एक्चुअल में ये एल्गारोबा होता क्या है, है ना। तो देखो हम आपको बता दें कि आप अगर एल्गारोबा समझना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो मैंने इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए आपको, क्योंकि हमें चीज़ों की इमेज हमारे दिमाग में अगर हो तो हम उसको कभी नहीं बोलेंगे। इस बात को ध्यान में रखते हुए मैंने इसका फिगर जो है वो अपने इमेज वाले जो वीडियो, जो telegram channel है उसमें दे रखा है, आप प्लीज़ वहाँ से इसको सर्च ज़रूर कीजिएगा। ओके, तो देखिए एक्चुअल में ये एल्गारोबा जो है इसका साइंटिफिक नाम है ना पैस प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा है। क्या है इसका साइंटिफिक नाम? प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा इसका साइंटिफिक नाम है, है ना। और ये उसी का है ना एक जनरल नेम है एल्गारोबा। इसको हमारे यहाँ अगर बोलें ये बबूर जैसी एक प्रजाति है, बबूल होता है ना, कुछ जगह पे इसको कीकड़ भी बोलते हैं और बबूल भी बोलते हैं, है ना, जिसमें लंबी लंबी सी येलो कलर की फलियां आती हैं, कुछ लोगों ने देखा होगा, है ना, इस तरह से लंबी लंबी येलो कलर की फलियां आती हैं जिसको बकरी और जानवर वगैरह बहुत चाव से खाते हैं। ओके, तो आप समझ सकते हैं उसको। तो याद रखोगे एल्गारोबा एजा प्रोसोपिस, ओके, प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा बोलते हैं। अच्छा, एरिकिस हाइपोजिया आप जानते ही हैं। एरिकिस हाइपोजिया जो होता है, जो ग्राउंडनट होती है, है ना, जो पीनट जिसको बोलते हैं, ग्राउंडनट बोलते हैं, मूंगफली बोलते हैं, उसी का साइंटिफिक नाम हो जाता है। सेरेटोनिया जो है, इसको हम आपको आगे एक्सप्लेन करने वाले हैं। ओके, तो चलो बढ़ते हैं अपने 18 नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 18 को देखिएगा आप लोग। Highest protein percentage is seed of, highest protein की जो परसेंटेज होती है वो कौन से सीड में होती है? तो यहाँ पे हमें सबसे पहले तो ऑप्शन ए को हम देखते हैं, क्या है ऑप्शन ए। एक है कजानस कजान, ऑप्शन ए क्या है, कजानस कजान है। दूसरा ऑप्शन क्या है, ग्लाइसिन मैक्स है। तीसरा ऑप्शन क्या है, विशिया फावा है। और चौथा ऑप्शन हो जाएगा सिसिर एरिटिनम। आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये सभी चीज़ें जो हैं वो अच्छे से पता ज़रूर होंगी। क्यों? क्योंकि हम अपने पिछले वीडियो में इनको आपको बहुत अच्छे से याद करा चुके हैं। जिस फ्रेंड्स ने उसको नहीं देखा है, प्लीज़ हमारे प्रीवियस वीडियो को लगातार देखते रहिएगा। हम यहाँ पे ऑब्जेक्टिव बॉटनी और जूलॉजी दोनों को कंपाइल करके ख़त्म कर रहे हैं, फिनिश कर रहे हैं फॉर GIC प्रिपरेशन के लिए और TGT PGT biology exam के लिए। ओके, तो चलिए देखिएगा, कजानस कजान आपको पता है अरहर की दाल को हम लोग बोलते हैं कजानस कजान, इसका साइंटिफिक नेम हो गया। ग्लाइसिन मैक्स जो होता है बी वाला ऑप्शन, ये सोयाबीन को बोलते हैं। बिसिया फेवा जो प्लांट होता है, है ना, बिसिया फेवा प्लांट हम लोग जो आपको याद हो एक्चुअल में जो पोटैटो की जो सब्जी होती है ना, उस उसमें पोटैटो में डाल के इसको हम लोग कई बार हिंदी में हम लोग इसको लोकल नेम जो है वो बांकला भी बोलते हैं। बिशिया फैबा को क्या बोलते हैं, बांकला। तो ये बीन्स होती हैं एक्चुअल में, है ना, तो वो हो जाएगा। सिसिर एरिटिनम आप जानते ही हैं, जो ग्राम होता है, जो चना होता है, उसका साइंटिफिक नेम होता है सिसिर एरिटिनम। ओके, अच्छा, बिसिया फैबा प्लांट आया है तो आपको याद होगा, है ना, और एक एक्सपेरिमेंट दिया गया था जिसका नाम था semi conservative model of DNA. Semi conservative model of DNA को एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किया था, एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किया था, किसने प्रूफ किया था? तो एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किया था एक साइंटिस्ट थे टेलर। टेलर ने प्रूफ किया हुआ था प्लांट के ऊपर। प्लांट के ऊपर किसने प्रूफ किया था? टेलर ने प्रूफ किया था। तो वो कौन सा प्लांट था? वो यही प्लांट था, बिसिया फावा प्लांट। टेलर ने इसको प्रूफ किया हुआ था। और एनिमल के ऊपर इकोलाई के ऊपर किया था। इकोलाई के ऊपर किसने किया था? तो आप मुझे ब्रैक कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि एनिमल के ऊपर जो है सेमी कंजर्वेटिव मॉडल को एक्सपेरिमेंटली प्रूव किसने किया था।
और प्लांट के ऊपर कौन से प्लांट के ऊपर किया था? बिशिया फैबा के ऊपर किसने किया था? टेलर ने किया था। ये मैंने बता दिया आपको। तो चलो ठीक है, हम आते हैं अपने क्वेश्चन पे। हाईएस्ट प्रोटीन परसेंटेज की बात करते हैं तो देखिएगा कजानस कजान, ये भी वैसे दाल है, इसमें भी प्रोटीन होती है। बिशिया फैबा बीन्स है तो इसमें भी प्रोटीन होती है। सिसिर एरिटीनम जिसको हम लोग चना बोलते हैं तो इसमें तो बीन हो, इसमें तो प्रोटीन होती ही होती है। लेकिन यहाँ पे हाईएस्ट पूछा गया है तो हाईएस्ट की अगर हम बात करते हैं तो जो ये ग्लाइसिन मैक्स है, मीन सोयाबीन जिसको हम बोलते हैं, इसमें होती है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि कितनी प्रोटीन होती है यहाँ पे। तो इसमें 32 से लेकर के 48 तक लगभग जो होती है, 40 48 तक इसमें प्रोटीन होती है। 32 से लेकर के 48% तक जो होती है वो प्रोटीन पाई जाती है। किसमें? ग्लाइसिन मैक्स की अगर हम बात करते हैं तो। ओके, चलिए इस क्वेश्चन से इतना आपको सीखने को मिलता है। हम बढ़ते हैं आज के अपने अगले क्वेश्चन पे, और क्वेश्चन नंबर क्या है तो क्वेश्चन नंबर 19 है। क्वेश्चन नंबर 19 को देखते हैं हम। What which is called kalpa vriksha. कल्प वृक्ष किसे बोलते हैं? तो कल्प वृक्ष जो होता है एक्चुअल में, ठीक है ना, यहाँ पे देखिएगा option A cashew nut, option B coconut, option C chestnut, option D almond. तो सबसे पहले तो आपको इन सब के साइंटिफिक नेम जो है वो ज़रूर पता होना चाहिए, है ना, क्योंकि साइंटिफिक नेम अगर आपको पता होते हैं तो आप आसानी से इन चीज़ों को, है ना, रिकॉल कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए हम थोड़ा सा देखते हैं और यहाँ का जो राइट आंसर है वो क्या हो जाता है। सबसे पहले तो इन्होंने कल्प वृक्ष की बात की है, तो देखिएगा हम पहले कल्प वृक्ष को समझते हैं। कल्प वृक्ष एक ऐसा वृक्ष होता है जिसकी हम कल्पना करें और वो ही हमें दे दे, इस तरह से सेंस लगाया जाता है। तो इसका राइट आंसर जो है वो यहाँ पे कल्प वृक्ष किसको बोलते हैं? कोकोनट को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? कोकोनट को बोलते हैं। तो कोकोनट का साइंटिफिक नेम ही आपको पता होना चाहिए, पता हो तो आप ज़रूर बताइएगा, है ना, और नहीं तो आप सुनिएगा। क्या होता है? कोको कोकस न्यूसीफेरा। कोकोनट का साइंटिफिक नेम क्या होता है? कोकस न्यूसीफेरा होता है। अब ये भी आपको पता होना चाहिए कि ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है। तो कोकोनट जो होता है वो पामी फैमिली से बिलोंग करता है। किससे बिलोंग करता है? पामी, है ना। और पामी फैमिली का अनदर नेम क्या होता है? तो एरिकेशी भी इसको बोलते हैं, एरिकेशी, एरिकेशी फैमिली इसको बोलते हैं और पामी फैमिली बोलते हैं। तो ये तो कोकोनट क्यों अच्छा है इसको कल्प वृक्ष बोलते हैं? क्योंकि इसका ईच एंड एवरी पार्ट जो होता है वो यूज कर दिया जाता है, इस वजह से इसको कोकोनट को कल्प वृक्ष बोला जाता है। इससे आप जानते हो, है ना, इससे कोकोपीट भी बनती है, इससे कॉयर भी बनती है, और इसका नारियल पानी जो होता है वो पीने के काम भी आता है, जो हाईली न्यूट्रिशियस होता है, तो इसलिए इसको कल्प वृक्ष बोलते हैं। चलो अब इसके हम बाकी ऑप्शंस के से भी अपना रिवीजन कर लेते हैं। तो देखिएगा यहाँ पे इन्होंने एक ऑप्शन दिया हुआ है कैश्यू नट। तो कैश्यू नट को हम लोग काजू बोलते हैं। कैश्यू नट को सबको पता होगा क्या बोलते हैं, काजू बोलते हैं। लेकिन इसका साइंटिफिक नेम आपको पता होना चाहिए, है ना। तो इसका साइंटिफिक नेम होता है एनाकार्डियम ऑसीडेंटेल। क्या नाम होता है? एनाकार्डियम ऑसीडेंटेल इसका साइंटिफिक नेम होता है। अब जब इसका नाम एनाकार्डियम है तो एनाकार्डियम से कौन सी फैमिली हो जाएगी? एनाकार्डियेसी फैमिली हो जाएगी। ओके, तो इतना तो आपको काजू के बारे में पता होना ही चाहिए। इसको कैश्यू नट बोलते हैं, काजू बोलते हैं। एनाकार्डियम ऑक्सीडेंटेल इसका साइंटिफिक नेम होता है। फैमिली इसकी एनाकार्डियेसी हो जाती है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर हम इसकी नेक्स्ट ऑप्शन की बात करते हैं तो नेक्स्ट ऑप्शन कौन सा है? चेस्टनट। देखो चेस्टनट जो होता है वो एक्चुअल में ये ट्रू नट कहलाता है और इसका साइंटिफिक नेम होता है कास्टानिया सैटाइवा। क्या नाम होता है? कास्टानिया सैटाइवा होता है। फैमिली इसकी फगेसी होती है। कौन सी फैमिली होती है? फैगेसी फैमिली को इसको बोलते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट इसका ऑप्शन है आलमंड। तो आलमंड आप जानते ही हैं सभी लोग, बादाम को हम लोग आलमंड बोलते हैं। इसका साइंटिफिक नेम प्रूनस एमाइगेडलस होता है, प्रूनस एमाइगेडलस होता है। फैमिली इसकी रोजेसी हो जाएगी। क्या फैमिली हो जाएगी? रोजेसी। जिस फैमिली से रोज बिलोंग करता है उसी से रोजेसी फैमिली है, है ना। तो यहाँ आलमंड भी उसी से बिलोंग करता है। आई होप इस क्वेश्चन से सभी आपको बहुत कुछ रिवीजन हुआ होगा। चलो हम बढ़ते हैं, है ना, अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ओके, देखिए अब मैं इतना आपको रिवीजन कराता हूं तो प्लीज़ अगर आप मेरे वीडियो से कुछ भी ज्ञान करते हैं, कुछ सीखने को मिलता है तो कमेंट और लाइक ज़रूर किया करिए। जितने ज़्यादा लाइक मिलते हैं, है ना, कमेंट मिलते हैं, सब्सक्राइबर मिलते हैं, हम उतना ही ज़्यादा मोटिवेटेड होते हैं। ओके, तो चलिए हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। एंड क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या है भाई? Maximum production of coconut is in which state. सबसे ज़्यादा कोकोनट का प्रोडक्शन जो है, जो कल्प वृक्ष है, वो कहाँ पे होता है? तो देखिएगा कर्नाटका हो गया, केरला हो गया, तमिलनाडु हो गया और आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश को एपी करके भी बोला गया है। ओके, देखो इनकी कुछ कैपिटल्स भी हालांकि याद करिएगा, क्योंकि GIC का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें जीएस और करंट अफेयर भी आ रही है, है ना। तो चलो हम थोड़ा सा आज इनकी कैपिटल भी देख लेते हैं। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बंगलुरु हो जाएगी, है ना। तमिलनाडु की क्या है, है ना, तो बताइएगा तिरुवनंतपुरम। तमिलनाडु की क्या हो जाएगी? चेन्नई हो जाएगी। केरला की, है ना, तो तिरुवनंतपुरम हो जाएगी और आंध्र प्रदेश की हैदराबाद हो जाएगी, है ना। तो केरला जो है वो यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है कोकोनट का। आपने मूवीज वगैरह में देखा होगा कि बहुत सारी ऐसी जो होते हैं लोकेशन होती है जहाँ पे बहुत सारे नारियल के पेड़ खड़े होते हैं, कितना सुहावना और अच्छा दृश्य लगता है। तो उसको याद करके आप याद कर लो कि केरला में सबसे ज़्यादा कल्प वृक्ष होता है। ओके, चलिए मीन्स कोकोनट होता है। हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, Which is a true nut. तो देखो इसका आंसर मैं अभी ऊपर आपको बता ही चुका हूँ, क्या बताया था मैंने, और इसका बताया था मैंने चेस्टनट। ट्रू नट क्या होता है? चेस्टनट को ट्रू नट बोला जाता है ना। तो कास्टानिया सैटाइवा, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? कास्टानिया सैटाइवा। कैस्यू नट, और ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? तो चेस्टनट जो होता है ये फैगेसी फैमिली से बिलोंग करता है। ऊपर मैं आपको बता चुका हूँ, रिवीजन करा रहा हूँ। कैस्यू नट किससे, कैस्यू नट का साइंटिफिक नेम क्या बताया था? एनाकार्डियम ऑसिडेंटेल, एनाकार्डियम ऑसिडेंटेल बताया हुआ था। एनाकार्डियम ऑसिडेंटेल है ना, ये याद रखोगे कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, तो ये एनाकार्डियेसी फैमिली से ही बिलोंग करता है। और वॉलनट, वॉलनट का नाम क्या हो जाता है? तो इसका नाम जगलेंस हो जाता है, जगलेंस रीजिया। वॉलनट किसको बोलते हैं? तो वॉलनट हम लोग अखरोट को बोलते हैं, और इसका साइंटिफिक नाम जगलेंस रीजिया हो जाता है। और इसकी फैमिली कौन सी हो जाती है? तो जगलेंडेसी इसकी फैमिली हो जाती है। कौन सी फैमिली हो जाती है? इसकी फैमिली हो जाती है जगलेंडेसी। कौन सी फैमिली बोलते हैं? जगलेंडेसी इसकी फैमिली बोलते हैं। ओके, कोकोनट का तो आपको पता ही है, है ना, इसको कोकस न्यूसीफेरा बोलते हैं। कोकोनट को हम लोग क्या बोलते हैं? कोकट, कोकस न्यूसीफेरा बोलते हैं, है ना। तो इस तरह से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो हर क्वेश्चन से देखो, अगर हमें रियल नॉलेज लेनी है तो कभी भी हमें एक क्वेश्चन को रटना नहीं है, उसके जितने भी ऑप्शंस हैं उसकी पूरी हिस्ट्री हमको पता कर लेनी है, जिससे हमारी नॉलेज जो है वो लॉन्ग टर्म तक बनी रह सकती है। ओके, तो चलो हम बढ़ते हैं आज के अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और क्वेश्चन नंबर 28 को ले लेते हैं। Daily requirement of vegetable for adult, एक एडल्ट के लिए वेजिटेबल्स की, सब्जी की कितनी मात्रा की ज़रूरत पड़ती है डेली? तो ऑप्शन ए है 5 आउंस है, ऑप्शन बी है 10 आउंस है, ऑप्शन सी है, है ना 20 आउंस है, एंड ऑप्शन डी है 8 आउंस है। तो जो इसको आपको डायरेक्ट याद करना पड़ेगा, इसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन वाला नहीं है, तो आप याद रखोगे। तो एक एडल्ट पर्सन के लिए 10 आउंस जो होती है वेजिटेबल्स की ज़रूरत पर डे रहती है, उसको इतनी लेनी ही चाहिए। अगर उसको अपना जो है बैलेंस डाइट लेनी है तो इसको लेनी ही चाहिए। ओके, चलो हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और क्वेश्चन नंबर 23 को लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 क्या है देख लेते हैं। टैपियोका, टैपियोका रूट वेजिटेबल है। टैपियोका एक क्या है, इन्होंने बता दिया है कि ये रूट वेजिटेबल है, ये ऑब्टेंड होती है। तो किससे ऑब्टेंड होती है? तो देखिएगा सबसे पहला ऑप्शन दिया हुआ है इन्होंने आइपोमिया, और दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है डायोस्कोरिया, तीसरा ऑप्शन दिया है मैनीहॉट, और चौथा ऑप्शन दिया गया है नन ऑफ दीज. तो चलो हम पहले इसका राइट आंसर देखते हैं। तो टैपियोका जो होता है वो एक रूट वेजिटेबल है और ये जो होता है वो मैनी हॉट एस्कुलेंटा, है ना, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? मैनी हॉट एस्कुलेंटा। तो यहाँ पे मैनी हॉट दिया गया है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। टैपियोका का साइंटिफिक नेम क्या है? मैनी हॉट एस्कुलेंटा। देखो अगर आपको साइंटिफिक नाम याद होगा ना तो आपके दो से तीन क्वेश्चन जो है अपने आप सीधे सीधे सही हो जाएंगे। ओके, तो चलिए देखते हैं हम लोग मैनी हॉट एस्कुलेंटम, ये तो इसका हो गया, टैपियोका का हो गया, है ना। और ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? ये यूफोरबिएसी फैमिली से बिलोंग करता है, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। चलो हम बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ, और क्वेश्चन जो ऑप्शन ए है आइपोमिया। देखो आइपोमिया आपको पता है स्वीट पोटैटो को हम लोग बोलते हैं, है ना, शकरकंद जिसको हम लोग बोलते हैं उसको आइपोमिया बटाटा बोलते हैं, है ना। शकरकंद का साइंटिफिक नेम क्या है? आइपोमिया बटाटा। आइपोमिया बटाटा इसका साइंटिफिक नेम हो जाएगा, ठीक है ना। तो आइपोमिया बटाटा कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? कन्वल्वलेसी फैमिली से बिलोंग करता है ये। डायोस्कोरिया, है ना, डायोस्कोरिया जो होता है वो एम को बोलते हैं, किसको बोलते हैं? एम, है ना, इसको खमालू भी बोलते हैं, है ना। और ये डायोस्कोरेसी फैमिली से बिलोंग करता है। ओके, तो कुल मिलाकर के आपको चारों तीनों ऑप्शन मैंने इसके बता दिए हैं और इसका राइट ऑप्शन जो है वो सी वाला हो जाएगा, मैनी हॉट एस्कुलेंटम इसको बोलते हैं। ओके, चलिए बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 24 को ले लेते हैं। Which weed is recommended for biogas production in India. तो सबसे पहले तो हमें समझना है इन्होंने वीड वर्ड यूज किया है। क्या वर्ड यूज किया है? वीड। वीड मीन्स होता क्या है? तो weeds are unwanted plants, means ऐसे प्लांट होते हैं जिसको हम ग्रो नहीं करना चाहते हैं लेकिन वो अपने आप ग्रो हो जाते हैं, है ना, आ जाते हैं कहीं से होते हैं और इनको फिर ख़त्म करना, वहाँ से निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे बीड बोला है, तो चलो हम देख लेते हैं एक्चुअल में। ए, ए की बात करते हैं तो हाइड्रोला हो जाता है, बी की बात करते हैं इकॉर्निया क्रेस्पिस हो जाता है, सी की बात करते हैं सोलेनम जेंथोकार्पम हो जाता है, एंड डी की बात करते हैं यूफोरबिया हिरटा हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर मीन्स बीड की बात की गई है और बायोगैस प्रोडक्शन भी कर रहा हो ऐसे बीड की, तो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा option B means Eichhornia crassipes. देखो दोस्तों इकॉर्निया क्रेस्पिस अपने आप में बहुत ही मज़ेदार एग्जाम्पल है ये। इसके चार नेम मैं आपको बता रहा हूँ बेटा, ध्यान से सुनिएगा। पहला नेम जो हो जाता है वो इसका यही याद कर लो आप, क्या हो गया? Eichhornia crassipes, Eichhornia crassipes. Okay, दूसरा नाम इसका जो होता है वो हो जाता है वाटर हाइसिंथ। क्या नाम हो जाता है? वाटर हाइसिंथ भी इसी को बोलते हैं। तीसरा नाम क्या हो जाता है? तो तीसरे नाम की अगर हम बात करें इसकी तो terror of Bengal, terror of Bengal भी इसी को बोलते हैं। और चौथे नाम की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा? तो scourge of the water body, है ना, scourge of the water bodies भी इसी को बोलते हैं। तो भाई जब इसके चार चार नाम हैं तो ये अपने आप में ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खुद ही हो जाता है। आई होप आप समझ रहे होंगे जो मैं कहना चाह रहा हूँ, तो आप याद करके रखिए। अब क्वेश्चन ये उठता है कि इतना इंपॉर्टेंट क्यों है और ये कौन सा प्लांट है। तो देखो हम आपको इसका हिंदी नेम बता रहे हैं, मोस्टली लोग जानते होंगे इसको। हमारे लोकल लैंग्वेज में इसको जलमंजनी या जलकुंभी भी बोलते हैं, जो कि नदी में है ना, और जहाँ पे स्टेगनेंट वाटर, थोड़ा सा रुका हुआ पानी हो, है ना, वैसे नदी में तो चलता रहता है लेकिन कुछ जगह पे थोड़ा सा हल्का धीमे हो जाता है तो वहाँ पे ये मिल जाती है, है ना, तो उस जगह पे ये ग्रो करती है। और ये एक इन्वेसिव प्लांट है। इन्वेसिव प्लांट का मतलब है जहाँ पे भी ये ग्रो करता है तो बाकी प्लांट्स को ये ख़त्म कर देता है, अटैक करता है और बहुत जल्दी रिप्रोडक्शन करता है। तो एक क्वेश्चन ये भी बनता है तो इकॉर्निया क्रेस्पिस का वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल क्या होता है। तो इकॉर्निया क्रेस्पिस का वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल जो होता है वो what offset होता है। क्या होता है? ऑफसेट होता है। इतना सब कुछ आपको इस क्वेश्चन से आपको सीखने को मिला। ओके, चलिए हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और क्वेश्चन नंबर 25 ले लेते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 25 क्या है? Which state is largest producer of sugar cane in India. कौन सा स्टेट जो है वो शुगर कैन मीन्स गन्ने का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है? तो गन्ने का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर जो है वो अपना यूपी है। कौन सा है? यूपी है। मीन्स बी वाला ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। जब गन्ने का प्रोडक्शन यहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है तो चीनी भी यहीं पे बनती है। जब चीनी यहाँ पे बनती है इसीलिए हम इसको चीनी का कटोरा भी कहते हैं। भारत का चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है? तो यूपी को ही कहा जाता है। ओके, अब शुगर केन की बात हो रही है तो शुगर केन का साइंटिफिक नेम भी आपको पता होना चाहिए। तो saccharum officinarum, saccharum officinarum sugar cane का साइंटिफिक नाम होता है। वैसे सैकरम बारबेरी भी इसकी एक स्पीसीज है, लेकिन ऑफिशिनेरम ज़्यादा है, वो इंपॉर्टेंट है, उसको याद करके रखिएगा। ओके, चलो हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। और आज का क्वेश्चन नंबर 26 जो है वो है which is most common stem vegetable in world, है ना। एक कॉमन स्टेम वेजिटेबल, देखो इन्होंने हिंट दिया हुआ है, कॉमन भी है, मतलब भाई इसके बिना काम ही ना चलता हो। स्टेम वेजिटेबल जो है, है ना, स्टेम से वेजिटेबल होना चाहिए। तो भाई एक बात समझिएगा, देखो हमारा कुछ भी खिला दो आप हमें, है ना, कुछ भी खिलाते जाओ मन भरता रहता है, लेकिन अगर आलू ना मिले, है ना, तो अपने यहाँ जिस स्टेट में, जिस हम लोकेलिटी में रहते हैं, काम ही नहीं चलता है। क्यों? क्योंकि आलू से देखो हमारे यहाँ बहुत सारी डिशेस बनाती हैं। आलू के पराठे बना लो, मठे के आलू बना लो आप, है ना, आलू भुंजिया बना लो, मेथी आलू बना लो, टमाटर आलू बना लो, मटर आलू बना लो, है ना, कोई भी चीज़ आप बना सकते हो। तो पोटैटो जो है वो अपने आप ही यहाँ पे राइट आंसर आप तुरंत ही लगा लोगे, क्योंकि ये कॉमन है और आलू सबको ही पसंद होता है, चाहे वो कोई भी क्यों ना हो, है ना, पसंद सबको होता है, बस चाहे कुछ लोग उसको डायबिटीज़ की वजह से खाना कम कर देते हों। ओके, तो चलिए आई थिंक आप मेरी बात से सहमत होंगे, है ना। अगर सहमत हैं तो एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा वीडियो को, और हमारे वीडियो को सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर किया करो आप। ओके, चलो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 27 हो जाता है, है ना, अ, देखिएगा कुफरी सीतमान is a variety of, तो देखो अभी हम बात कर रहे हैं आलू की, तो आलू की ही एक वैरायटी है ये कुफरी सीतमान, है ना। हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया है, हमने पिछले वीडियो में आपको आ, किसकी किसकी याद कराई थी, पिछले वीडियो में हमने आपको गेहूं की और चावल की, इनकी हमने वैरायटी जो थी वो याद कराई थी। और आज हम आपको याद कराने वाले हैं पोटैटो की वैरायटी। तो पोटैटो की अगर हम बात कर रहे हैं तो पोटैटो का साइंटिफिक नेम आपको पता ही होगा, सोलेनम ट्यूबरोसम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सोलेनम ट्यूबरोसम। इसकी कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटी मैं बता रहा हूँ, आप याद करने की कोशिश कीजिएगा। देखिएगा, कुफरी अलंकार, कुफरी ज्योति, कुफरी सीतमान। तो एक तो ट्रिक यही बन गई कि जिसके नाम में भी कुफरी जुड़ा हो आप समझ जाओ वो सब आलू की वैरायटी हैं। कौन कौन सी हैं एक बार फिर सुनना, कुफरी अलंकार, कुफरी ज्योति, कुफरी सीतमान और कुफरी लालिमा। देखो चार वैरायटियां हो गई, कुफरी अलंकार, कुफरी ज्योति, कुफरी सीतमान और कुफरी लालिमा। ओके, नेक्स्ट है Darjeeling red round. Darjeeling red round हो जाएगा, गोला हो जाएगा और पहलुआ हो जाएगा, है ना। तो इन चीज़ों को जो है, इन नाम को आप याद करके रखिएगा, ये सभी पोटैटो की वैरायटीज के नेम हैं। मेज की बात करते हैं तो मेज, इसको हम लोग मक्का बोलते हैं, जिया मेज इसका साइंटिफिक नेम होता है। हमने लास्ट वीडियो में इसके आपको नेम, बहुत सारी वैरायटी के नेम याद कराए हैं, उनको ज़रूर याद कर लीजिएगा। टोमेटो का साइंटिफिक नेम क्या होता है? लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटम होता है, ठीक है ना। और ये सोलेनेशी फैमिली से ही बिलोंग करता है। कैरेट की अगर हम बात करें तो उसको डेकस कैरोटा बोलते हैं और ये अम्बलीफेरी फैमिली से बिलोंग करता है। किससे? डेकस कैरोटा अम्बलीफेरी फैमिली से बिलोंग करता है, जिससे कोरिएंडर बिलोंग करता है, कोरिएंडर। ओके, तो चलो हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 28 को देख लेते हैं। चिलगोजा इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम। तो देखो चिलगोजा जो है वो ऑब्टेन्ड होता है। यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया गया है साइकस रिवोल्यूटा, ऑप्शन बी दिया गया है इफीड्रा, ऑप्शन सी दिया गया है पाइनस जियार्डियाना, ऑप्शन डी दिया गया है जिंकगो बाइलोबा। ओके, तो देखिएगा एक्चुअल में इसका जो राइट आंसर है वो है C option, means Pinus giardiana. ये चारों जो वैरायटी हैं वो जिम्नोस्पर्म की वैरायटी हैं, है ना। जिम्नोस्पर्म को नेक्ड सीडेड प्लांट के नाम से हम लोग जानते हैं, तो आप समझ गए होंगे। ओके, चलो हम बढ़ते हैं। देखो इफिड्रा से इफेड्रिन नामक दवाई मेडिसिनल प्लांट है, ये ऑब्टेंड की जाती है, तो ये खांसी आंसी में काम आती है, ध्यान रखिएगा, है ना। और साइकस रिवोल्यूटा आपको पता है इससे ना सागो पाम बनाया जाता है, तो वो याद रखिएगा। पाइनस जियार्डियाना से चिलगोजा ऑब्टेंड किया जाता है। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 29, potato and tomato are, देखिएगा ओल्ड वर्ल्ड स्पीसीज है, न्यू वर्ल्ड स्पीसीज है, old world and new world respectively है, या न्यू वर्ल्ड या ओल्ड वर्ल्ड रेस्पेक्टिवली है। तो देखिएगा ये दोनों स्पीसीज जो हैं वो new world new world species हैं। तो पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि ओल्ड वर्ल्ड स्पीसीज और न्यू वर्ल्ड स्पीसीज का कॉन्सेप्ट क्या है। तो देखिएगा जिनका ओरिजिन, ध्यान से सुनिएगा, जिनका ओरिजिन अमेरिकन कॉन्टिनेंट से हुआ है, है ना, चाहे वो उत्तरी अमेरिका हो या दक्षिणी अमेरिका हो, उन उस कॉन्टिनेंट में जो भी कंट्रीज पाई जाती हैं उनमें से जिसका हुआ, जैसे पोटैटो ही जो है, तो पोटैटो का सेंटर ऑफ ओरिजिन क्या है, पेरू है, एक कंट्री है पेरू, तो वो कहाँ है, तो वो भैया अमेरिका, अमेरिकन कॉन्टिनेंट में ही है पेरू। तो इस तरह से ये कैसी क्रॉप हो जाएगी, ये न्यू वर्ल्ड क्रॉप हो जाएगी, है ना, न्यू वर्ल्ड क्रॉप हो जाएगी। तो पोटैटो टोमेटो दोनों ही न्यू वर्ल्ड क्रॉप है, ओके। और बाकी की जो रेस्ट ऑफ कॉन्टिनेंट हैं, जो कंट्री हैं, उनसे अगर ओरिजिन हुआ है किसी स्पीसीज की तो वो ओल्ड वर्ल्ड स्पीसीज में बोली जाती है। तो एक बात याद रखिएगा, ओल्ड वर्ल्ड स्पीसीज ज़्यादा हैं, न्यू वर्ल्ड स्पीसीज कम है। तो न्यू वर्ल्ड स्पीसीज को आप कुछ को तैयार कर लो, बाकी जो बची हैं सब ओल्ड वर्ल्ड में चली जाएंगी। ओके, चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। और लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, क्या है, in cauliflower harvest vegetables which portion is edible. देखो कॉलीफ्लावर जो है इसको हम ब्रेसिका ओलिरेशी है ना, और, अ, ब्रेश, ब्रेसिका ओलिरेशी के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने कहा हुआ है कि देखो एक्चुअल में इसका कौन सा भाग खाया जाता है, तो लीव्स खाई जाती हैं, स्टेम खाई जाती हैं, इन्फ्लोरिसेंस खाया जाता है या फ्रूट। इन्फ्लोरिसेंस तो आप जानते ही होंगे, अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर को हम लोग इन्फ्लोरिसेंस बोलते हैं। अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर को हम लोग क्या बोलते हैं, इन्फ्लोरिसेंस बोलते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे जो है कॉलीफ्लावर, कॉलीफ्लावर को हम लोग फूल गोभी बोलते हैं, फूल गोभी। और जब फ्लावर्स का अरेंजमेंट है तो इसका राइट आंसर जो है अपने आप क्या हो जाता है, इन्फ्लोरिसेंस हो जाता है। This is the right answer of this question. तो प्लीज़ फ्रेंड्स, आज का वीडियो कैसा लगा आप अपने बहुमूल्य है ना शेयर करके अपना टाइम से अपने अपने जो है हम कह सकते हैं इसको शेयर करें, और थोड़ा सा अपने टाइम का दो चार सेकंड कमेंट लिखने पे ज़रूर दे दिया करो, जिससे अगले वीडियो में मेरी एनर्जी जो है और ज़्यादा बूस्टर, बूस्ट हो जाती है, जो बूस्टर का काम करते हैं आपकी एक कमेंट और सब्सक्राइबर। तो प्लीज़ जुड़े रहिएगा, हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में ले, अ, आते हैं और ऑब्जेक्टिव बॉटनी और जूलॉजी को टारगेट जो हमने बनाया हुआ है उसको फिनिश करने का उसकी अगली कड़ी में। ओके, तो नमस्कार तब तक के लिए।